दोस्तों, पाकिस्तानी टीम 2023 वर्ल्ड कप से बाहर हो चुकी है और इसकी वजह है पाकिस्तानी टीम की पुअर परफॉर्मेंस। अफगानिस्तान से हारने के बाद पाकिस्तानी टीम को जो साइकोलॉजिकल झटका लगा है, उससे निकलने में पाकिस्तानी टीम को काफी समय लग जाएगा। इसमें जो एक मिथ बना हुआ था कि अफगानिस्तान की टीम कमजोर है, वो मिथ अफगानिस्तान की टीम ने तोड़ दिया है। कोई ना कोई कभी ना कभी कमजोर होता ही है, लेकिन जो इम्प्रूवमेंट अफगानिस्तान की टीम ने दिखाई है, पाकिस्तानी टीम उसके साथ कोप अप नहीं कर पाई। अफगानिस्तान से मिली इस हार के बाद है पाकिस्तान का वर्ल्ड कप में बने रहने का सिर्फ एक ही रास्ता है और वो है पाकिस्तानी टीम के लिए इतना डिफिकल्ट कि लगता नहीं इनकी परफॉर्मेंस को देख के कि ये उसे पूरा कर पाएंगे। पाकिस्तानी टीम अब तक पांच मैच खेल चुकी है। शुरुआती दो मैच पाकिस्तानी टीम जीत गई थी जो कि नीदरलैंड और श्रीलंका के खिलाफ थे, और बचे हुए तीन मैच जिनमें पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ हार मिली है। भारत से पाकिस्तान की टीम हार गई, ऑस्ट्रेलिया से हार गई और अफगानिस्तान से भी हार गई। यानी कि पांच मैचेस में पाकिस्तानी टीम को मात्र चार अंक मिले हैं। अब पाकिस्तानी टीम के पास अभी चार मैच बचे हुए हैं, बांग्लादेश के खिलाफ, इंग्लैंड के खिलाफ, साउथ अफ्रीका के खिलाफ। अगर पाकिस्तानी टीम को सेमीफाइनल में अपनी एंट्री सुनिश्चित करनी है तो ये चारों मैच पाकिस्तानी टीम को हर हाल में जीतने पड़ेंगे। लेकिन जिस तरीके से साउथ अफ्रीका का फैक्टर आ जाता है, साउथ अफ्रीका की टीम अभी फॉर्म में चल रही है। अगर इंग्लैंड की बात की जाए तो इंग्लैंड की टीम भी कमजोर टीम नहीं है। और अगर बात करें बांग्लादेश की तो बांग्लादेश को भी जो जिस तरीके से ग्रांटेड लिया जाता है, अफगानिस्तान को भी इन्होंने इसी तरीके से ग्रांटेड लिया था और नतीजा आपके और हमारे सबके सामने है। इसके अलावा पाकिस्तानी टीम का वर्ल्ड कप में बने रहने का जो एक और फैक्टर है वो पाकिस्तानी टीम के कंट्रोल से ही बाहर है। यानी कि पाकिस्तानी टीम अगर वर्ल्ड कप में बने रहना चाहती है तो ये इस बात पर डिपेंड है कि अगर तीन से ज्यादा टीमें चौदह पॉइंट से आगे निकल जाती है तो पाकिस्तान बाहर हो जाएगा। यानी कि ये फैक्टर पाकिस्तान की टीम के बाहर है। पाकिस्तानी टीम इस फैक्टर को कंट्रोल नहीं कर सकती। इसके साथ साथ पाकिस्तान को अपनी रन रेट में भी सुधार करना पड़ेगा। हम बात कर रहे हैं नेट रन रेट की। पाकिस्तान की अभी जो नेगेटिव चल रही है। कुल मिलाकर पाकिस्तान का आगे का रास्ता मुश्किल है क्योंकि साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड दोनों फॉर्म में है। इसके अलावा बांग्लादेश भी पाकिस्तान को झटका दे सकती है जिस तरीके से अफगानिस्तान ने दिया है। यानी कि पाकिस्तान के लिए वर्ल्ड कप का ये इवेंट यहीं समाप्त होता मुझे नजर आ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान को खुद तो मैच जीतने ही जीतने हैं, लेकिन दूसरी टीम्स की विक्ट्री और उनके पॉइंट्स पर भी पाकिस्तान की टीम डिपेंड करती है, जिन पर पाकिस्तानी टीम का और उनके कोचेस का कोई कंट्रोल नहीं है। अगर पाकिस्तानी टीम हार की वजह की बात करें तो पाकिस्तानी टीम बैटिंग पे परफॉर्मेंस बरकरार नहीं रख पाई। बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग में भी पाकिस्तान को अच्छे नामों के लिए, यानी कि बॉलिंग में भी पाकिस्तान को जाना जाता है कि इनकी बॉलिंग अच्छी है, लेकिन इस इवेंट में पाकिस्तानी टीम बिल्कुल भी अच्छी बॉलिंग नहीं कर पाई और रही सही कसर फील्डिंग में पूरी हो जाती है। पाकिस्तानी फील्डरों ने भयंकर गलतियां की है। इतने बड़े इवेंट में इस तरह की गलतियां नहीं की जाती और इन्हीं गलतियों की वजह से पाकिस्तानी टीम आज कराची एयरपोर्ट पर लैंड करने के लिए तैयार होती नजर आ रही है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के खिलाफ मैच हार कर वीरेंद्र सहवाग की वो ख्वाहिश पूरी कर दी जो कि उन्होंने एक महीने पहले व्यक्त की थी। उन्होंने इच्छा जताई थी कि मैं चाहता हूं कि अफगानिस्तान पाकिस्तान को हरा कर एक टफ टाइम दे। देखना शानदार था अफगानिस्तान और पाकिस्तान का मैच, लेकिन ये टफ टाइम ऐसे टफ टाइम पे पाकिस्तान को मिला है कि अब उसकी इस इवेंट से ही वापसी होती नजर आ रही है। अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को धूल चटा दी, आठ विकेट से हरा दिया, लेकिन इस हार ने ही पाकिस्तानी टीम को मजबूर कर दिया है इंट्रोस्पेक्ट करने के लिए। पाकिस्तानी टीम में क्रिकेट डिस्कशन कम और पॉलिटिक्स ज्यादा होती है और इस वजह से पाकिस्तानी टीम के अंदर ग्रुपिंग हुई पड़ी है, जिसके बारे में बहुत सारे खिलाड़ी बात करते हैं, दबे लफ्जों में बात करते हैं। कई जर्नलिस्ट ने भी इस पर क्वेश्चन रेज किए हैं, लेकिन उनकी बात सुनते नहीं हैं टॉप वाले लोग। पाकिस्तानी टीम में इस समय कैप्टनसी को लेकर इशू बना हुआ है। शाहीन अफरीदी बाबर आजम को एज ए कैप्टन पसंद नहीं करते हैं और वो बाबर आजम को रिप्लेस करना चाहते हैं, यानी कि वो पाकिस्तानी टीम के कप्तान बनना चाहते हैं। लेकिन इसके लिए क्या वो वर्ल्ड कप जैसे बड़े इवेंट में अपनी टीम को डुबो देंगे, ये उन्हीं पर डिपेंड करता है और ये हम बहुत सारी चीजें सिर्फ मैच देखकर पता लग जाता है। इस पर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आपको क्या लगता है, क्या पाकिस्तानी टीम वर्ल्ड कप में बनी रहेगी या फिर इनका कराची का टिकट कटना अभी पक्का हो चुका है? लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।